सूरज गरूब होने के बाद हर तरफ सन्नाटा छा गया। किसी बस्ती में एक औरत अपने घर के दरवाजे पर परेशान बैठी थी। उसके पास एक बच्चा था। वहाँ से एक बुज़ुर्ग का गुज़र हुआ। उन्होंने उस औरत से सबब पूछा कि क्या हुआ बेटा, तुम यहाँ क्यों बैठी हो? तो वो औरत दुखी आवाज़ में बोली, आप मेरा हाल सुनकर क्या करेंगे? बुज़ुर्ग ने कहा, तुम्हारी परेशानी का कुछ हल तलाश करूँगा। वो औरत बोली, मेरे शौहर काम के सिलसिले में दूसरे शहर गए हुए हैं। उनके जाने के दो दिन बाद हमारे घर में चोरी हो गई। घर का सारा कीमती सामान चला गया। एक मुसीबत गई नहीं थी कि मेरा बच्चा बीमार हो गया, शौहर से राब्ता नहीं हो रहा, घर में ये मुसीबत है। आप बताएं मैं क्या करूं, कहाँ से लाऊं बेटे के इलाज के लिए पैसे? बुज़ुर्ग ने कहा, तुम दोनों मेरे साथ मेरे घर चलो। बुज़ुर्ग दोनों को अपने घर ले गए। बुज़ुर्ग ने अपनी बीवी को सारी बात बताई और उससे कहा कि इनका ख्याल रखना, मैं अभी डॉक्टर को बुलाकर लाता हूँ। बुज़ुर्ग के जाने के बाद उनकी बीवी ने औरत को तसल्ली दी कि तुम परेशान ना हो, इंशाअल्लाह तुम्हारा बेटा जल्द ही ठीक हो जाएगा और तुम्हारी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। जल्द ही बुज़ुर्ग डॉक्टर को ले आए। डॉक्टर ने बच्चे का मुआयना किया और उसे दवा दे दी और बुज़ुर्ग से कहने लगे, परेशानी की कोई बात नहीं है, बस मौसमी बुखार है, इंशाअल्लाह जल्द ही ठीक हो जाएगा। बच्चा कुछ दिनों बाद ठीक हो गया। वो औरत बहुत खुश हुई और बुज़ुर्ग से कहने लगी, आपने मेरे बच्चे का इलाज करवा दिया, आपका ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। बुज़ुर्ग ने कहा, बेटा तुम्हें शायद याद नहीं, बरसों पहले मैं तुम्हारी बस्ती से गुज़र रहा था, प्यास के मारे बुरा हाल था।
मैंने एक घर का दरवाज़ा खटखटाया, वो घर तुम्हारा था। तुमने मुझे पानी पिलाया, खाना खिलाया और हर तरह का आराम पहुंचाया। मैं तुम्हारा ये एहसान नहीं भूला, आज भी उसके लिए शुक्रगुजार हूँ। औरत ये सुनकर बहुत खुश हुई और अपने घर वापस चली गई। शौहर घर लौटा तो उसे सब कुछ बता दिया। शौहर भी खुश हो गया और बुज़ुर्ग का शुक्रिया अदा करने उनके घर चला गया।